भाँवता गाँव में मिले युवती के कंकाल का अब दौसा मेडिकल बोर्ड करेगा पोस्टमार्टम। बांदीकुई से भेजा दौसा। उनतीस सितंबर को दर्ज कराई गई थी गुमशुदगी। बांदीकुई उपखंड के भाँवता गाँव की पहाड़ी पर सोमवार सुबह एक कंकाल मिलने से सनसनी फैल गई, जिसकी पहचान उन्नीस साल की युवती के रूप में हुई। वह दो माह पूर्व अचानक घर से लापता हो गई थी। इस संबंध में परिजनों ने कोलवा थाने में गुमशुदगी भी दर्ज कराई थी। ऐसे में अब युवती का कंकाल अवस्था में शव मिलने से कई सवाल खड़े हो गए हैं। पुलिस ने शव को बांदीकुई अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया। मामले की गंभीरता को देखते हुए पहाड़ी पर काफी ऊंचाई में एक छत विकसित शव की सूचना पर मौके पर पुलिस पहुँची, जहाँ बुरी तरह छत विकसित कंकाल अवस्था में मिले शव की पहचान गाँव के ही रहने वाली पूजा हरिजन उम्र उन्नीस वर्ष के रूप में हुई। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि शव पूरी तरह गल चुका है, हाथ पैर शरीर से अलग हो चुके हैं, जिन्हें इकट्ठा कर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल ले जाया गया। संदिग्ध मौत को लेकर पुलिस भी अभी कुछ भी कहने से बच रही है, तो परिजनों ने उसकी बच्ची को न्याय दिलाने की गुहार लगाई है। वहीं आपको बता दें कि इसको लेकर अब पोस्टमार्टम बांदीकुई सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में न होकर दौसा जिला अस्पताल में होगा, जिसके लिए बांदीकुई से शव को दौसा के लिए भेज दिया गया है। उनतीस सितंबर को दर्ज कराई थी गुमशुदगी। युवती के अचानक घर से गायब होने के बाद परिजनों ने इधर उधर काफी तलाश किया, लेकिन कोई सुराग नहीं लगा। इसके बाद परिजनों ने उनतीस सितंबर को कोलवा थाने में गुमशुदगी दर्ज कराई थी। ऐसे में पुलिस ने रिपोर्ट तो दर्ज की, लेकिन समय रहते हुए युवती युवती को ढूँढने में सफलता नहीं मिल सकी और मामला कागजों में दबकर रह गया। ऐसे में परिजनों ने अब न्याय की उम्मीद लगाए बैठे हैं।
हमको पूरी बस्ती साथ दे, हमको लारे लेके चले, फिर हम कौन से गाँव में डटेंगे, कहाँ रहेंगे हम? ऐसा आज तो हमारे जगह साथ में जो कांड होया, आज दो दिन बाद में हमारे कोई बच्चा भी जा सकता है, लड़का भी जा सकता है। देखो हम क्या करेंगे इस बात को। हम पूरी बस्ती हमारे साथ सेवक दे, पूरी बस्ती हमारे साथ रहे, हमारे माता पिता हो आप।